जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिषेक पाल, युवा किसान। मैं आपको जो आज बताने जा रहा हूँ, वो है नेपियर के बारे में, जो हमारे पीछे लगी हुई है। ये है जॉइंट किंग ग्रास। आज हम इसकी मतलब अपने खेत में इसकी आज लगवाने जा रहे हैं, इसकी कटिंग करवा के इसको लगाने जा रहे हैं। आपने नेपियर की कई वीडियो देखे होंगे, लेकिन जो हम नीचे से हमें पौध रोपण करना है उसकी नहीं देखे होंगे। तो हम आज उसके बारे में बताने जा रहे हैं। उसके लिए हमें सबसे पहले मिचोर स्टिक ले लेनी है, मतलब वो ज़्यादा दिन की हो, कम कच्ची ना हो। लोग क्या करते हैं, कच्ची गांठ लगा देते हैं, उसके बाद वो ख़राब हो जाती है, उगती नहीं है। इसके लिए हमें एकदम मिचोर स्टिक लेनी है, जिसमें आपको आँख दिखाई देते हैं। ये देखो, ये हमारी छः पाँच छः महीने की स्टिक हो गई है लगे लगे खेत में, अब एकदम से मिचोर हो गई है। मिचोर स्टिक की हमें कटिंग करवा लेनी है सिंगल गांठ की। ये आप देख सकते हैं, जब ये एक दो दिन तीन दिन इसको हम बोरे में लपेट के नमी में रख देंगे, जब ये इतनी मतलब उग गया है, एक दो अंगूर का उग गया है, तब उसको हमें पानी भर के मेड़ विधि से हमें इसको रोपण के लिए तैयार करना है। हमने अपना खेत मेड़ के लिए तैयार कर लिया है और हमें मेड़ मेड़ तैयार करने से पहले इसको अच्छी तरह से जुताई करके गोबर की खाद और रासायनिक फर्टिलाइज़र हमें ज़रूर डाल देना चाहिए कि इस, इस क्योंकि ये हमारे छः महीने आठ महीने की फ़सल है नहीं, इसको हम पाँच से छः साल आठ साल के लिए उगाते हैं। इसलिए हमें रासायनिक खाद और गोबर की खाद, जैविक खाद, सभी खादें हमें मिट्टी में मिला देनी चाहिए अच्छी प्रकार से। उसके बाद हमें रोटोवेटर रोटावेटर से करके और हमें मेड़ खींच देनी चाहिए। मेड़ खींचने का एक रीज़न जो है, हमें लाइन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। वैसे तो इसको हम ज़मीन पर भी लगा सकते हैं, लेकिन मेड़ विधि से लगाना उच्च माना गया है। इसको लगाने के लिए हमें दो बाई दो पे लगा देना चाहिए। दो फुट पेड़ से पेड़ की दूरी, दो फीट लाइन से लाइन की दूरी, दो बाई दो पे लगा देंगे तो इसका थान जो है बहुत बड़ा होता है। और ये स्टिक लगाने का तरीका जो है कुछ इस प्रकार है। स्टिक हमें स्टिक लगाने वक्त हमें दो चीज़ ध्यान देना है। पेड़ हमेशा पेड़ में हमेशा दो चीज़ होती हैं, एक मूलांकुर एक प्रांकुर। मूलांकुर हमेशा ज़मीन में जाता है, प्रांकुर हमेशा ऊपर की ओर जाता है। तो प्रांकुर को हमें ऐसे दाबना है, प्रांकुर ऊपर दिखे और जड़ नीचे चली जाए। तो जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और एक बात और रह गई है, हमारे पास नेपियर की चार वैरायटियाँ उपलब्ध हैं, जिसमें है जॉइंट किंग ग्रास, मक्का नेपियर, रेड नेपियर और सुपर नेपियर। अगर जिस भी भाई को स्टिक की आवश्यकता है वो हमें कमेंट करके हम आप कम कमेंट में अपना नंबर डाल देंगे, वहाँ से हमें कॉल कर सकता है।